भारती करेंसी पर लक्ष्मी गड़ेश की फोटो लगाने के लिए दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद की जीवाल ने पियाम मोधी को पत्र लिखा है स्रीयम ने पत्र की कॉपी ट्वीट कर इसकी जानकरी दी है वह उनों ने लिखा कि मैंने प्रधान मंत्री को पत्र लिखकर 130 करोण भारत वास्यों की और से निवेधन की आहे की भारती करेंसी पर महत्मा गाने के साथ साथ मा लक्ष्मी और भगवान गड़ेशी की तस्फीर भी लगाई जाए गौरत लब है कि CM के जिवाल ने 26 अक्टोबर को अपने डिजिटल प्रेस कॉनफरेंस में भारतीय मुद्रा पर गाने जी के साथ ही भगवान लक्ष्मी गड़ेश की फोटो छापने की PM मोडी से अपील की थी खास बात ये है कि CM की इस अपील की उनके विधायक और सांसत ने भी अपनी सहमती दी थी महीं आपको बताने कि PM मोडी को अपने पत्र में CM के श्रीवाल ने लिखा कि देश के 130 करोड लोगों की इच्छा है कि भारती करेंसी पर एक तरफ गाने जी की और दूसी तरफ श्री गड़ेशी और लक्ष्मी जी की तस्पीर होनी चाहिए आज देश की अर्थ व्यवस्ता काफी बुरे दौर से गुसर रही है साथ ही आजादी के 75 साल बाद भी भारत विकास शील और गरीब देशों में गिना जाता है हमारे देश में आज भी इतने लोग गरीब हैं क्यों एक तरफ हम सब देशवासियों को कड़ी मेहनत करने की जरूरत रखते हैं तो दूसी और हमें भगवान का आशिरवाद भी चाहिए ताकि हमारे प्रयास फली भूत हों परसों दिवाली का जो पूजन कर रहे थे हैं तो उस वक्त मन के अंदर एक भाव आया उस वक्त मन के अंदर एक बहुत स्ट्रॉंग भाव आया कि अगर भारतिय करेंसी के ओपर अगर ऐसा हो हम सब लोग पूजन करते हैं सब लोग भाव से पूजन करते हैं तो अगर भारतिय करेंसी के ओपर भी यह हो मैं यह नहीं कहा रहा है यह करने से मातर से केवल अर्फेवस्ता सुदरीगी बहुत सारे एफर्ट्स करने की जरूरत है लेकिन वो एफर्ट्स तब फली भूत होते हैं जब देवी देवकाउं का आशिरवाद होता है जैसे मैंने का कि हम किसी की खिलाफ नहीं बोल रहे हैं हम यह नहीं कह रहे हैं इसको हटाओ उसको रखो उसको हटाओ किसी के भी खिलाफ नहीं है और जब इंडोनेशिया कर सकता है, तो हम भी कर सकते हैं, इसमें किसी को अपत्ती होनी नी चाहिए, और सब की सम्रिधी की बात हो रही है, सब की संपन्नता की बात हो रही है, पूरी देश की संपन्नता की बात